आई ये वो शायर को मैं आवाज दू जिससे हिंदुस्तान भर में जहां जहां मैंने भुगा रहा हूँ और जिस उमीद के साथ पुकारा उसने मेरे उमीद के ग्राफ को नीचे नहीं होने दिया बलके मेरे उमीद का ग्राफ हमेशा उपर ही रहा ऐसा शायर उसको सिर्फ एक शेर से आवाज दे रहा वो बता देगा कि उसका मकाम क्या है और वो कैसा शायर है खुद बताएगा उसका कराम, उसका अंदाज, सिर्फ एक शेर से, कि मैं अंधेरों में भी दुनिया को दिखाई दूँगा, मैं अंधेरों में भी दुनिया को दिखाई दूँगा, इतना गुजूँँगा कि सदियों को सुनाई दूँगा, हामेद बुसावली, मैं इसे ग जारिश कर रहा हूँ एक खुब्सूरा शायर आपके हवादे जोर दातारियां होने चाहिए इस चाहिए इमानदारी की बात यह है कि मैं मायूस हो चुका था बारिश में आप लोगों की घर मवजूद्गी से लेकिन आपकी उर्दू दोस्ती को सलाम करता हूं कि आप लोग बारिश उटने के बाद फिर आए और मुबार्ट बात तुम्हें इस बच्चे के जोने बच्चे एक चल पूशे के लाम दोंगा अली इसरार ने भी बहुत अच्छे शेर सुनाया और ये इसमाइल राज ने कमाल कर दिया मेरे इंतिखाब में कुछ ऐसा था जेरोश भाई है के चले गए मेरे इंतिखाब में जरोश भाई यसा था कि मुशारा सुनाओंगा लेकिन इस बच्चे ने बताया कि यहां पर शेर भी सुने जाते हैं तो मैं शेर सुनाने की कोश्च करता हूं तो आप लोग वैसे ही सुनेंगे तो मुझे 10-15 मिट में असानी हो जाएगी जिन्दगी से करीब कि शारी किसी मोड़ का आपके काम आएंगे वैसे शेर सुनाता हूं सुने हैं आपके काम आएंगे मैं मैं से शुनाता हूं कि कहानी को बहुत गहुर से सुनना है भाई बिच्चे वालो जरा सा तस मिट आपके काम आएंगे वैसे शेर सुनाता हूं कि कहानी को कहानी को कोई तो मोड़ दो ना सानी सुनना आप लोगों ने बहुत अच्छी शायरी सुने कहानी को कोई तो मोड़ दो ना बुरे हैं हम तो हमको छो दो ना बहुत शुक्रिया मैं मैं मेरे बहुतरम यहां फिरो दर्शी साथ और मैं ने कहीं बरस इनको सुना है भाई दंसारी साथ मैं बहुत इज़त करता हूं मुश्टाक एमद मुश्टाक बहुत अक्षे शेर आपको सुनांगी इसाथ बहुत मैं इम्रान भाई की वी मेहनतों को और मास की मेहनतों को सलाम करता हूं मुझे पता चला कि यहां कवाली होती थी संगीत से हटकर अगर आप शेर सुन रहे हैं तो यह इन लोगों की मेहनतों का नतीज़ा एक बार इनके लिए तालिया बदाए कानी को बस ऐसे ही किसी मोरवे काम मिला सकते कि कानी को कोई तो मोर दो ना कहानी को कोई तो मोर दो ना बुरे हैं हम तो हम को छोड़ दो ना बुरे हैं हम तो हमको छोड़ दो ना बहुत पेचैन हो कुछ तोडने को ये दिल हाजिर है इसको तोड़ा बहुत पेज़ा है दस मिलिट जदा नहीं बहुत सर्दिनाथ हो चुकिए आप लोग नूर जैसा जैसा बनाएंगे लिए चले तुम्हारा कि मैं कर देता हूं कि मैंने सोचा ता गरम करने का लेकिने बच्चे ने वाके मैं इसलिए शायरी के ट्रेक पर आया एक मतला और दो तींचेर पर शायरी वाले सुनाता हूं कि दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन मेरे हक मेरे तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा कौन आई ना फिर आई ना है दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन मेरे हक में तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा कौन आई ना फिर आई ना है सची बोलेगा हुजूर छूट कर कहने लगा तो फिर इसे देखेगा कौन हुआ हुआ हाईडवा नहीं है सच्छी बोलेगा हुजूर जूटकर एक शेर परता हूं मेरी मेंनत वसूल हो जाए है तो होई तम और पर हैं और सच्छी बोलेगा हुजूर्व जूटकर कहने लगा तो फिर इसे देखे का कौन फिर इसे देखेगा कौन आप क्यों खंजर छुपा कर रास्ती में लाए हैं सानी सुनके इंसाफ कर देना दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन मेरे हक में तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा कौन आप क्यों खंजर छुपा कर रास्ती में लाए हैं आप दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन मेरे हक में तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा कौन आप क्यों घंजर छुपा कर आस्ती में लाए हैं आप तो मेरे हैं मेरे आप तो रोगेगा काउट एक मसला हर मुशायरे में होता है कि दूसरी बार में दाद कमज़र होती है और दूसरी बार में हम ताकत ज्यादा लगाते हैं तो एक ही बार सुनके छुटी करें आप मतला करता हूं कि दूरिया अच्छी हैं लेकिन इसकदर अच्छी नहीं आप हमसे बेखबर हैं ये खबर अच्छी नहीं दूरिया अच्छी हैं लेकिन इसकदर अच्छी नहीं आप हमसे बेखबर हैं ये खबर अच्छी नहीं है ये तमनाई तुमारी एक नजर के हम मगल जिस नजर से देखते हो वो नजर अच्छी है अच्छी नहीं है पारत पारत तुरिया अच्छी है लेकिन इसकदर अच्छी नहीं आप हमसे बेखबर हैं ये खबर अच्छी नहीं हैं तमनाई तुम्हारी एक नजर के हम अगर जिस नजर से देखते हो वो नजर अच्छी नहीं है अभी तो ये सुटकर कहा आपने ये सुटकर कह दिया आप बिना सुने कहेंगे इंशालला मेरा यकीन है बिना सुने कहेंगे आप दूरिया अच्छी है लेकिन इसकदर अच्छी नहीं आप हमसे बेखबर हैं ये खबर है तमनाई तुमारी एक नजर के हम अगर जिस नजर से देखते हो वो नजर अच्छी नहीं मन्जिलों की जुस्तुजू अच्छी तो है हामिद्मिया जिस डगर पर चल रहे हूँ आओ मेरे सामने आकर बात करो आओ मेरे सामने आकर बात करो सच्छे हो तो आँख मिला कर बात करो आओ मेरे सामने आकर बात करो सच्छे हो तो आँख मिला कर बात करो तुमको देखके बीनाई बढ़ जाती है तुमको देखके बीनाई बढ़ जाती है तुम चिल्मन से बाहर आकर बात करो तुमको देखके बीनाई बढ़ जाती है तुम चिल्मन से बाहर आकर बात करो तुम हप पर हो तुम तुम हप पर हो वो बातिल है डर क्या है लेजे को तन्वार बनाकर बात करो मैं पहली बार यहां हूँ हाला कि मैंने भी नए शेर सुनाए लेकिन आपने वो शेर सुना रहो जो आप लोग पहली बार सुनेंगे वैसे सब लोगों ने सुने होंगे जहां जाए यूटूब के जरिये से आप वो चीपो आला भी पढ़ दूगा बैठके बैठके हां एक-एक मतला शेर मुझे भी याद आगया फिरोज भाई ने भी याद दिलाई कि जिसे भी तूट के चाहा बहुत है जिसे भी तूट के चाहा बहुत है उसी से रंजोगम पाया बहुत है अब शेर सुनो मन की बात सब कर रहे हैं मैं भी करूँ मैं घजल का शेर सुनाओंगा किर्दार तक आप अपने पहुंच जाएंगे जिसे भी तूट के चाहा बहुत है उसी से रंजोगम पाया बहुत है ख़फा है इसलिए तुझसे जमाना तु करता कुछ नहीं कहता बहुत है हवा को हवा को वैसे ही मूट बनाया है हवा को यू जलाया जा रहा है हवा को यू जलाया जा रहा है हवा को यू जलाया जा रहा है दिया खुदी बुझाया जा रहा है जिसे ठोकर में रखना चाहिए था उसे सर बइठा रहा है हवाद को यू जलाया जा रहा है दिया खुदी बुजाया जा रहा है जिसे ठोकर में रखना चाहिए था उसे सर पर बिढ़ाया जा रहा है मेरे अशार पर तन्कीद यानि मेरे अशार पर तन्कीद यानि मुझे खातिर में लाया जा रहा है मेरे अशार पर तन्कीद यानि मुझे खातिर में लाया जा रहा है दोस्तों आपको कोई दोस्त सामने से आ रहा है आपको देखकर नजर अंदास कर दे मजीद शोला ने मेरी गजल बहुत मशूर कर दी वैसे मैं फिर भी सुना रहा हूं आपको ये चाहतों का सिला नहीं है अपकर कोई दोस्ता रहा है आपको देखकर नजर अंदास करते हैं पतला है यादाया य यह चाहतों का सिला नहीं है कि यह चाहतों का वो सब तूर याता है जो मोमेंटम बनावा रहता है यह चाहतों का सिला नहीं है वो देखकर भी रुका नहीं है कि यह चाहतों का सिला नहीं है वो देखकर भी रुका नहीं है वो देखकर भी रुका नहीं है बहुत असी है किसी की आखें बसे कमी है हया नहीं है बसे कमी है हया नहीं है बसे कमी है हया नहीं है बताएं मुझको वो दिल की बातें अभी वो इतना खुला नहीं है बताएं मुझको वो दिल की बातें अभी वो इतना खुला नहीं है चला गया वो मिले बिनाई चला गया वो मिले बिना ही कभी तो ऐसा हुआ नहीं है उडेंगे जी भर के फिर कभी हम अभी मुआफिक फजा नहीं है अब दोस्तों ये बहुत मुकदस तरीन दर्गा यहां पर हज़र्ट गोरे कि मैं हाजनी मेरी एक शेयर में पढ़ता हूं दोस्तों मुलाइजा कीजिएगा बतारे खाथ तीन शेयर मेरा चार शेयर पढ़ूंगा उसके साथ मोमेंटम मत तोड़ना मेरा कमत बिल्कुल इतना कुला नहीं है अभी वो इतना कुला नहीं है उड़ेंगे जी भरके फिर कभी हम अभी मुआफिक फजा नहीं है हर एक दल पर जलीर होगा जो उसके दल पर जुका नहीं है पर चलते चलते एक चार शेयर सुनाता हूं आपको वो शेयर जिसने मुझे पूरे इंग्डुस्तान का सफर करवाया और जहां तक सीनियर शोरा का कहना है कि हामिक बसावली ने पहली मरतबा की पूपर शेयर कोई मुझे मिलाया था वो शेयर में सुना तो हुए उसके लिए चार छेयर बहुत हुथ सुनू है और क्या यह जहान है प्यारे और क्या थीरा चार शोरोग्त वही हमभतों से एताप सुन लीगे मैना वही थाकत से पूदूड consistsना सुद्थ हैं और क्या यह जहान ने प्यारे प हमसे तल्वार खौफ खाती है, ये तो खाली मियान है प्यारे, अपने लहजे पे रख जरा काबू, अपने लहजे पे रख जरा काबू, ये तेरा तर्जुमान है प्यारे, अपने लहजे पे रख जरा काबू, ये तेरा तर्जुमान है प्यारे, दिक्कते कुछ नहीं है मिलने में, बस अना धर्मियान है प्यारे, प्यारे, अना धर्मियान है प्यारे, ये चार शेर फिर स्पीड में पढ़ोगा, उसके बास जहमते तमाम, और वो शेर, हज़रते टिपु सुल्टान रहमतुलाले की शहादत, शहादत के बाद भी अंग्रेजों का खौफ, और हामिद बुसावाली का ये शेर, और क्या ये जहाने प्यारे, रोज एक इम्तियाने प्यारे, हमसे तल्वाल खौफ काती है, ये तो खाली मियाने प्यारे, अपने लहजे पर रख जरा काबू ये तेरा तर्जमाने प्यारे, दिक्कते कुछ नहीं है मिलने में, बस अना धर्मियाने प्यारे, अक्ल कहती थी अखल केती थी मर्गवाटी पूँ वों कलता था जाराइब थाली वजागे हमें तो लाजीश्यां कारवाटी था अत्जे की जहां किया है क्या हूं आहां नहीं प्यारे अकल कहती थी मरगवाटी पूँ खौफ का ताता जाना है एक मतला और दो शेर सुना के जह मतला सुनेगा मतला सुनाता हूं मुलाइज़ा कीजिए गा ये तीन तीन जगे के रिजल्ट आ है बहुत कुछ खबरी मिली हमको और यह वानी भी चाहिए सब जगे से मुलाइज़ा कीजिए मतला न जीत होती न ये जश्ट नहीं मनाते हम न जीत होती न ये जश्ट नहीं मनाते हम जरा भी हार से डरते तो हार जाते हैं मुलाइज़ा कीजिए मतला न जीत होती न ये जश्ट ही मनाते हम जरा भी हार से डरते तो हार जाते हम मुलाइज़ा कीजिए मतला न जीत होती न ये जश्ट नहीं मनाते हम जरा भी हार से डरते तो हार जाते हम उदा का शुक्र के मौजों से बेबो अल किये तुम्हारी यास में रहते तो हुत जाते हम वो पीट पीजय करता है बाद तागत की वो पीड पीज़े ही करता है वो पीड पीज़े ही करता है बहुत ताकत की हमारे सामने आता तो फिल पता है वो पीट पीछे एक शेर सुना के आखरी बहुत महबदों से रवाना करना बहुत खुशर शेर हैं कोई ताकत नी लगा हुआ बहुत अच्छा शेर है बिना ताकत के अब तक दिल तक पहुंचेगा ना जीत होती ना ये जश नहीं मनाते हम जरा भी हार से डरते तो हार जाते ह हम खुदा का शुक्र के मौजों से दो दो हाथ किये तुम्हारी आस में रहते तो ढूप जाते हम वो पीट पीछे ही करता है बात ताकत की हमारे सामने आता तो फिर बताते हम जालिम के सामने सर उठाना चाहिए कि नहीं उठाना चाहिए देखो शेर कैसे बनता है वो पीट पीचे ही करता है बात ताकत की हमारे सामने आता तो फिर बताते हम रखाता हाथ मोहबबब से सर पर सालिम ने वो सर से हाथ उठाता तो सर उठाते हैं वो पीठ पीचे ही करता है बात ताकत की हमारे सामने आता तो फिर बताते हम रखाता हाथ मुझा मुटाता तो सर उठाते हम बताएं रास तुम को किस लिए हम शाद रहते हैं बताएं रास तुमको किसलिए हम शाद रहते हैं हम ऐसे शेर कहते हैं जो सबको याद रहते हैं बताएं रास तुमको किसलिए हम शाद रहते हैं दोस्तों बहुत शुक्या दोस्तों एक खुशकबरी दे रहा हूं आपको बहुत दिल से कि यहां पर हाडी भाइव बैटे और कि 90 प्रशूर भर मुझे क्षट है यह मुझे fill out मुझे है कि मुस्तकविल है आने ओलां शायरी का मुशायरों का मुस्तकविल है यह नहीं एक. महराश्ट्र्ण नृ tel ओन अपने शेर परो आखरी तोफ़े के दोर पर बताएं रास तुम को किस लिए हम शाद रहते हैं हम ऐसे शेर कहते हैं जो सब को याद रहते हैं घलत है कबर की मिट्टी में सब हो जाते हैं मिट्टी बताएं रास तुम को किस लिए हम शाद रहते हैं हम ऐसे शेर कहते हैं जो सब को याद रहते हैं घलत है कबर की मिट्टी में सब हो जाते हैं मिट्टी खुदा के नेग बंदे तो सदावाई